Good morning my dear student. तो कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग के सहयोग से हमारा वीडियो जो है एक अच्छा ग्रो कर रहा है, इसलिए आप लोग को विशेष तौर पर धन्यवाद। लेकिन आज हम लोग क्लास टेन का जो है पहला चैप्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस चैप्टर का नाम है सत्ता की साझेदारी। चैप्टर का नाम है सत्ता की साझेदारी। तो हम लोग सत्ता के बारे में जो है पढ़ेंगे। ये क्लास टेन का है, पहला चैप्टर है क्लास टेन का, ये पहला चैप्टर है। थोड़ा सा आवाज़ हम देख लेते हैं, आवाज़ क्लियर है या नहीं है। चलिए, आवाज़ तो क्लियर होना ही चाहिए, क्योंकि क्लियर मैंने सारा इधर से जो अपना जितना करना था वो कर चुके हैं। बाकी यदि किसी प्रकार कोई दिक्कत हो तो आप लोग जरूर बताइए। और आज हम लोग क्लास टेन का जो है पढ़ेंगे। क्लास टेन क्या है? सत्ता की साझेदारी। सत्ता की साझेदारी। तो आज हम लोग को पढ़ना है सत्ता, सत्ता की साझेदारी। सत्ता की साझेदारी मतलब क्या है? यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सत्ता की साझेदारी। तो सत्ता की साझेदारी का मतलब क्या है? सत्ता की साझेदारी हम लोग क्यों पढ़ना चाहिए? सत्ता साझेदारी से आप क्या समझते हैं? इस कुछ प्रकार के क्वेश्चन है, है ना। पहला, आप यदि क्वेश्चन लिखना चाहते हैं तो आप लोग लिखिए सत्ता की साझेदारी से आप क्या समझते हैं। यहाँ पर आप एक क्वेश्चन लिख सकते हैं, सवाल लिख सकते हैं कि सत्ता की साझेदारी से आप क्या समझते हैं। सत्ता की साझेदारी से आप क्या समझते हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन आप चाहे तो लिख सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं आगे हम लोग पढ़ेंगे सत्ता की साझेदारी। सत्ता तो आप लोग जानते ही है, सत्ता कौन सा सत्ता, ये जो है कि जुआ वाला सत्ता नहीं है, सेवन नहीं है। यहाँ पर जो है कि ये सत्ता जो है हम लोग को एक प्रकार से जो है क्या है आप लोग जानते ही होंगे। सत्ता मतलब जो सत्ता, जैसे अभी नरेंद्र मोदी जो हमारे प्रधानमंत्री, मतलब उनको जो है देश का सत्ता मिला हुआ है। तो यहाँ पर देखते हैं ये लेसन वन है, देखिए यहाँ पर अध्याय वन भी लिखा हुआ है, है ना, साइड में लिखा हुआ है। तो ये तो आप लोग को दिख गया। अब यहाँ पर देखिए परिचय, परिचय दिया दिया हुआ है। परिचय देखते हैं, परिचय में क्या है। इस अध्याय के साथ, इस अध्याय के साथ हम लोकतंत्र की उस यात्रा को आगे बढ़ाएंगे। जैसे हम लोग क्लास आप सिक्स में पढ़िए या क्लास सिक्स के बाद सेवन में पढ़िए, सेवन के बाद एट में पढ़िए, एट के बाद आप नाइन में पढ़िए या टेन में पढ़िए या किसी भी क्लास में पढ़िए, आपको वहां पर लोकतंत्र के बारे में पढ़ने के लिए दिया गया है। आपको जो है लोकतंत्र के बारे में पढ़ने के लिए दिया गया है। लोकतंत्र आप भली भांति जो समझते होंगे, और यदि आप जो है कि लोकतंत्र के बारे नहीं जानते होंगे तो यहाँ पर आप जो है कि बहुत सारे वीडियो जो है कि हमने लोकतंत्र के बारे में चर्चा की है जो पॉलिटिकल साइंस का है, और उसके बारे में आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और सारा चीज़ कर सकते हैं। पुराना वीडियो में जाइए, वहाँ पर से समझिए क्या है लोकतंत्र। तो लोकतंत्र के बारे में अभी बात करेंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा और हम लोग लंबा वीडियो बनाना नहीं चाहते हैं। हम लोग उतना ही वीडियो बनाएंगे जितना आपको समझ में आ जाए, आपका काम हो जाए और चैप्टर में किसी प्रकार का कोई दिक्कत ना रहे। तो यहाँ पर देखते हैं, इस अध्याय के साथ हम लोकतंत्र की उस यात्रा को आगे बढ़ाएंगे। लोकतंत्र के बारे इसमें जो पढ़ाया जाएगा उसके बारे में तो समझाना जरूरी है, उसको तो हम समझाएंगे, लेकिन लोकतंत्र क्या है ये आप एक क्वेश्चन लिख लीजिए। लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन लिख लीजिए। सवाल, सवाल नंबर दो है ये। सवाल नंबर दो क्या है, लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं। तो दो क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन हो गया। पहला क्वेश्चन आपका क्या था, सत्ता की साझेदारी से आप क्या समझते हैं, और दूसरा क्वेश्चन आपका हो गया, दूसरा सवाल का आपका हो गया, लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं। ये दो सवाल जो है आप लोग चाहें तो आप कर सकते हैं और करना चाहिए, करने से आपका प्रैक्टिस जो है बढ़ेगा। आगे देखते हैं, इस अध्याय के साथ हम लोकतंत्र की उस यात्रा को आगे बढ़ाएंगे जो पिछले साल शुरू की थी। मतलब पिछले साल कहाँ शुरू की थी, क्लास नाइन में। क्लास नाइन में आप लोग लोकतंत्र के बारे में पढ़े होंगे। वही चीज को यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो क्लास नाइन में आप पढ़े थे, मतलब पिछले साल यात्रा की शुरुआत हुआ था और ये जो है अब जो है सेकंड साल हो गया है कि नहीं। तो अब हम लोग जो है लोकतंत्र के खंड वन, मान लीजिए खंड वन किसको मान लेते हैं, नाइन क्लास को। खंड दो यदि दो भागों में बांट दें तो क्लास वन एक हो गया और क्लास टू जो है दो हो गया, है कि नहीं। तो एक तो आप लोग पढ़ चुके चुके होंगे और नहीं पढ़े होंगे तो आप जो है कि जाके मेरे वीडियो में नाइन क्लास का वीडियो देख सकते हैं, ज़्यादा वीडियो नहीं है, आप पॉलिटिकल साइंस को समझ सकते हैं, बढ़िया से समझ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग टेन क्लास के आगे बढ़ने वाले हैं। साल शुरू की थी, पिछले साल हमने देखा था कि लोकतांत्रिक व्यवस्था, यहाँ पर एक और सवाल लिखिए, लोकतांत्रिक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं। यहाँ पर एक सवाल अपना कॉपी में नोट करिए और कॉपी यदि खोले हुए या नहीं खोले हुए तो कलम उठाइए, कलम उठ, कलम उठाने के बाद कॉपी उठाइए, वहाँ कॉपी का पन्ना खोलिए और वहाँ पर नोट करिए। पहला क्वेश्चन आपका है सत्ता की साझेदारी से आप क्या समझते हैं, दूसरा क्वेश्चन है लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, और तीसरा क्वेश्चन लगभग सेम ही है लेकिन लिखना तो है, लोकतांत्रिक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं। ये जो है आपको अढ़ाई सौ शब्दों में लिखिए, आपका जो है काम आ जाएगा, बहुत अच्छा काम आ जाएगा। लोकतांत्रिक व्यवस्था में सारी ताकत किसी एक अंग तक सीमित नहीं होती। जितनी भी ताकत है ना भारत के देश में, भारत जैसे देश है तो उसमें जो है लोकतांत्रिक देश है, भारत एक लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश है तो इसमें जो है ना यदि आप देखा जाए तो हर एक ताकत जो एक व्यक्ति को, जैसे मान लीजिए सारा ताकत देश का जितना ताकत है एक आदमी पर नहीं दिया गया है। जैसे आप मान लीजिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी वर्तमान समय में है, वर्तमान समय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, लेकिन उनको भी जो है कि सारी ताकत नहीं दिया गया है। हमारे सुप्रीम कोर्ट का जो जज है उनको भी सारा ताकत नहीं दिया गया है।
या फिर हर ताकत को जो है ना, मतलब जज हो, मंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, किसी एक व्यक्ति को ताकत नहीं दिया गया है, यहाँ पर जो है बांटा गया है। उसी कारण से आप पढ़ते होंगे कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका। आप लोगों ने पढ़ा है और ये भी नहीं पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं, हम हैं पढ़ाने के लिए। लोकतांत्रिक व्यवस्था में सारी ताकत किसी एक अंग तक सीमित नहीं होती है। विधायिका, देखिए यहाँ पर विधायिका आ ही गया है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका कौन? विधायिका जितने आपके जो है ना दिख रहे हैं मंत्री, जितने नेता, जितने वार्ड, जितने सारे चीज़ हैं, ये आपके जो विधायिका में ही आते हैं। ये वार्ड है या मुखिया है या पंचायत समिति है या आपका जो है मंत्री है, विधायक है, या ये सारी चीज़ आपका विधायिका में आते हैं। और कार्यपालिका देखा जाए, आप जो है विधायिका हम समझा चुके हैं इसलिए विस्तार में इसमें नहीं जाएंगे, आप जो है वीडियो देख के समझ जाएंगे, लेकिन आपको उसके बावजूद प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट करिए। कार्यपालिका, कार्यपालिका जो व्यवस्था को जो चलाती है, नियम कानून बनाने का काम कौन करता है? आपके जो है मंत्री लोग करते हैं। यदि विधानसभा क्षेत्र में बात करते हैं, विधानसभा क्षेत्र में तो वहाँ से एक विधायक जाता है और आपका जो प्रतिनिधित्व करता है। विधायक कहाँ प्रतिनिधित्व करता है? आपके विधानसभा में। विधानसभा आपका कहाँ है? जैसे मान लीजिए झारखंड हो तो झारखंड का विधानसभा, जो झारखंड का विधानसभा है वहाँ पर झारखंड के जितने भी लोग हैं, माना जितने भी लोग हैं जो चुने हुए लोग हैं, चुने हुए विधायक हैं, चुने हुए एमएलए हैं, वो जाएंगे आपके विधानसभा में, वहाँ पर बैठते हैं। और विधानसभा बैठने में क्या करते हैं? विधानसभा में बैठकर वो जो है कि उस राज्य के लिए, मतलब झारखंड राज्य के लिए वो काम करते हैं। मतलब झारखंड राज्य में क्या विकास के लिए होना चाहिए और किस प्रकार से झारखंड आगे बढ़े, उसके लिए कुछ नियम और कानून बनाए जाते हैं। ये जो है कि आपका विधानसभा में हुआ। उसी प्रकार आप जो है एमपी के बारे में जानते होंगे, member of parliament. Member of parliament जो है, जैसे सांसद महोदय भी कहते हैं हम लोग। सांसद कहाँ है? आप ही के द्वारा, आप ही के वोट से, हम ही लोग के वोट से, हम ही लोग के माता पिता के वोट से, हम ही लोगों के सारे लोगों के वोटों से जो है कि चुनने के बाद एक, एक एमपी आपके क्षेत्र से, आपके लोकसभा क्षेत्र से एक एमपी जाता है। कहाँ जाता है? दिल्ली जाता है। दिल्ली में कहाँ जाता है? लोकसभा। लोकसभा में कितने सदन होते हैं? दो सदन होते हैं। एक सदन का नाम क्या है? लोकसभा। दूसरे सदन का नाम क्या है? राज्यसभा। एक सदन का नाम क्या है? लोकसभा। दूसरे सदन का नाम क्या है? लोक, एक, एक का लोकसभा और दूसरे का राज्यसभा। ये दो सदन है। तो उसमें जाते हैं, कौन जाते हैं? आपके द्वारा जो चुना हुआ जो एमपी है वहां पर जाता है। जाने के बाद आपका प्रतिनिधित्व कहाँ करता है? देश के जो संसद है, कि देश में कितनी संसद है? तो देश में एक संसद है। कितना संसद है? मात्र एक संसद है। वो संसद कहाँ पर है? तो दिल्ली में है। कहाँ पर है? दिल्ली में है। और वहां पर कौन लोग जाते हैं? हम लोग के द्वारा वोट के माध्यम से जो चुने हुए विधायक, चुने हुए एमपी है, विधायक नहीं, चुने हुए एमपी हैं, वो आपके वहां पर जाते हैं। वहां पर जाने के बाद वो क्या करते हैं? हमारा प्रतिनिधित्व करते हैं, हमारी बातों को वहां रखते हैं। और हमारे बातों को रखते हुए जो एक विचार विमर्श होने के बाद एक जो नियम की आवश्यकता होती है भारत देश में, उसको जो बनाने का काम जो है सांसद लोग संसद भवन में करते हैं। दो जगह है, दो, दो स्थान वहां पर, दो सदन है, एक लोकसभा एक राज्यसभा। आप यहाँ पर कमेंट करके बता सकते हैं कि लोकसभा में कितने सदस्यों की संख्या होती है और राज्यसभा में कितने सदस्यों की संख्या होती है, आप यहाँ पर कमेंट करके बता सकते हैं। तो पहला हम लोग देखें विधायिका, और दूसरा है कार्यपालिका और तीसरा है न्यायपालिका। न्यायपालिका आप अपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल जाइए, वह न्यायपालिका ही है। आप यदि हाई कोर्ट में चल जाइए वो भी न्यायपालिका है, और आप यदि चल जाइए सुप्रीम कोर्ट में चल जाइए वो भी एक न्यायपालिका ही है। और इसमें जो है कि हम लोग को इंसाफ मिलता है। किसी प्रकार कोई समस्या हो, किसी प्रकार यदि आपके साथ भेदभाव किया जा रहा हो या किसी प्रकार से आप प्रताड़ित किया जा रहा हो या कोई आप पर जो है कि प्रेशर बना रहा है, तो आप जो है कोर्ट के माध्यम से आप न्याय ले सकते हैं। तो ये न्यायपालिका है। न्यायपालिका कहाँ है? पूरे देश में है। पूरे देश में कहाँ है? आप डिस्ट्रिक्ट में जाइए तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट मिलेगा, और एक जो है एक राज्य में एक हाई कोर्ट होता है, एक राज्य में एक हाई कोर्ट होता है। जबकि अभी जो है लगभग लगभग मतलब 24 हाई कोर्ट है और शायद एक बन गया हो तो 25 हो गया हो, लेकिन अभी फिलहाल मेरी जानकारी के अनुसार 24 है। और इसमें आप लोग कंफर्म करके बताइएगा कितने हाई कोर्ट हैं। उसके बाद यदि देखा जाए तो हाई कोर्ट हो गया, और उस हर डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होने के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गया, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और हाई कोर्ट के रहने के साथ साथ एक भारत देश में एकमात्र जो है सुप्रीम कोर्ट है, एकमात्र जो है सुप्रीम कोर्ट है। आप न्याय के लिए इन जगहों में जा सकते हैं। किसी प्रकार का आपको लगता हो कि आपके साथ भेदभाव किया गया हो, आपका प्रताड़ित किया गया हो, आपको किसी प्रकार का परेशान किया जा रहा हो, तो आप जो है वहां पर जा सकते हैं। कहाँ पर जा कहाँ पर जा सकते हैं? कोर्ट जा सकते हैं और आप अपना अधिकारों को पा सकते हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, है ना। तो न्यायपालिका ये सारे हो गए, जितने प्रकार के कोर्ट हैं सारे न्यायपालिका के नाम से ही जाना जाता है। वो न्यायपालिका है, न्याय न्याय देने का जगह उसी को माना जाता है। आगे देखते हैं, न्यायपालिका के बीच पूरी समझ के साथ सत्ता की विकेंद्रित कर देना लोकतंत्र के कामकाज के लिए बहुत जरूरी है। पहले तीन अध्यायों में हम सत्ता के बंटवारे, मतलब सत्ता का किस तरह से बंटवारा किया जाता है, पर सोच विचार को आगे बढ़ाएंगे, मतलब इसमें बात करेंगे सत्ता का बंटवारा का। आइए हमें बेल्जियम और श्रीलंका की दो कथाओं के साथ शुरुआत करते हैं। यहाँ पर दो देश का नाम रखा गया है, एक पहला देश है जिसका नाम है बेल्जियम और दूसरा देश है जिसका नाम क्या है, श्रीलंका। यहाँ पर हम लोग श्रीलंका और बेल्जियम के बारे में बात करेंगे और लोग आ, हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि ऐसा क्या घटना घटी थी श्रीलंका में और बेल्जियम में, ये हम लोग देखने का यहाँ पर प्रयास करेंगे। श्रीलंका की दो कथाओं के साथ शुरुआत करते हैं। ये दोनों घटनाएं बताती हैं कि विभिन्न लोकतांत्रिक शासन पद्धतियां सत्ता के बंटवारे की मांग से किस तरह निपटती हैं। इन घटनाओं से यह समझने में कुछ मदद मिलेगी कि आखिर लोकतंत्र में सत्ता के बंटवारे की जरूरत क्यों होती है। मतलब यहाँ पर हम लोग ये समझेंगे कि लोकतंत्र जो व्यवस्था होती है, जहाँ पर जिस देश में लोकतंत्र की व्यवस्था होती है वहां पर सत्ता की बंटवारा होना क्यों जरूरी है, इसके बारे में जानकारी मिलेगा।
इससे हम सत्ता के बंटवारे के उन रूपों पर बातचीत कर सकेंगे जिनकी चर्चा अगले दो अध्याय में की गई है। मतलब यहाँ पर हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, इसके साथ हम लोग बहुत ही विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे और देखने का प्रयास करेंगे। फिलहाल ये जो है सारांश था, ये जो है कि चैप्टर में सारांश था कि हम लोग इस चैप्टर के क्या जो है कि पढ़ने वाले हैं, तो वो चीज़ को यहाँ बताया गया। तो हम लोग जो पढ़ने वाले हैं आपको तो समझ में आ गया होगा कि सत्ता की साझेदारी पहले ही लिखा हुआ है। तो यहाँ पर एक कहानी आपका आ जाएगा, जो कहानी क्या है, बेल्जियम और श्रीलंका का। दो देश है, एक बेल्जियम है और दूसरा जो है श्रीलंका, और दोनों की अलग अलग कहानी है। तो हम लोग ये चीज़ जो है ना कल पढ़ेंगे। आज हम लोग चर्चा परिचर्चा में आ गई हैं और कल हम लोग बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में कहानी पढ़ेंगे। रोज आपको जो है कि वीडियो मिलते मिलते आधा घंटा का करेंगे ना तो आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। इसलिए आप जो है ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिए, समझ ना आए तो आप जो है कि कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।